How Bakhtiyar Khilji destroyed Nalanda. Welcome to StudyIQ. मेरा नाम है आदेश सिंह। साल 1193 एडी bakhtiyar khilji का nalanda Mahavihara यानी बुद्धिस्ट मॉनेस्ट्री पर आक्रमण होता है। नतीजा भीषण नरसंहार और nalanda में रखा अनमोल ट्रेजर हमेशा के लिए नष्ट। क्या था यह अनमोल ट्रेजर और bakhtiyar khilji ने इसे क्यों destroy किया? और सबसे बड़ी बात, nalanda पर आक्रमण ही क्यों किया गया? वो न तो किसी राजा का किला था और न ही खजाना जमा किए हुए कोई मंदिर, बल्कि वो तो शिक्षा का प्रचार प्रसार करने वाली एक यूनिवर्सिटी थी। दोस्तों, आज हम अपने इस वीडियो में इन सभी सवालों का जवाब देने की कोशिश करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। इंट्रोडक्शन। nalanda पर हुए आक्रमण के बारे में जानने से पहले nalanda के बारे में जानना जरूरी है। दोस्तों, nalanda Mahavihara का उदय पांचवीं शताब्दी में माना जाता है। यह विश्व की सबसे पुरानी यूनिवर्सिटीज में से एक है। प्रेजेंट डे बिहार में इसकी लोकेशन है। nalanda संस्कृत के तीन शब्दों से मिलकर बना है, ना, अलम, दा, जिसका अर्थ होता है ना रुकने वाला ज्ञान का प्रवाह। nalanda Mahavihara की जानकारी हमें हुएन सैंग और इत्सिंग जैसे चाइनीज ट्रैवलर्स के अकाउंट से मिलती है। ह्यूएन सैंग सेवेंथ सेंचुरी में nalanda आते हैं। वो इसकी स्थापना का श्रेय गुप्ता वंश के शासक कुमार गुप्ता वन को देते हैं। ह्यूएन सैंग लिखते हैं कि यहां दस हजार मंक्स और एक हजार पांच सौ दस टीचर्स रहते थे। मतलब ये एक रेजिडेंशियल यूनिवर्सिटी हुआ करती थी। nalanda में China, Japan, Korea, Indonesia, Persia, Turkey और श्रीलंका जैसे देशों से लोग पढ़ने के लिए आते थे। यहां बुद्धिज्म के साथ साथ astronomy, mathematics, philosophy, medicine, grammar जैसे सब्जेक्ट्स की शिक्षा भी दी जाती थी। यहां तक कि उपनिषद्स के कुछ ओरिजिनल मैन्यूस्क्रिप्ट्स भी यहां मौजूद माने जाते थे। साथ ही यहां स्टूडेंट्स को कोई फीस भी नहीं देनी होती थी। यहां पढ़ने वालों में हर्षवर्धन, वासुबंधु, धर्मपाल, नागार्जुना, पद्मसंभव और ह्यून सैंग जैसे बड़े-बड़े नाम शामिल थे। ऐसा भी माना जाता है कि ग्रेट एस्ट्रोनॉमर और मैथमेटिशियन आर्यभट्ट इस यूनिवर्सिटी के हेड रहे थे। ज्ञान का ये केंद्र लगभग 800 सालों तक ऐसे ही फलता फूलता रहा, लेकिन ट्वेल्फ्थ सेंचुरी में अचानक ये अतीत के अंधेरों में खो जाता है। इसके पीछे की कहानी बड़ी रोमांचक है।
Invasion of Nalanda. दोस्तों, nalanda पर एक नहीं तीन तीन आक्रमण हुए थे। पहले दो आक्रमण के बाद इसे फिर से रीबिल्ड कर लिया गया था, लेकिन तीसरा आक्रमण इसके लिए फेटल साबित होता है। सबसे पहला आक्रमण स्कंदगुप्त के समय 455 टू 467 एडी मिहिर कुल के नेतृत्व में हुणाज ने किया था। हुणाज बेसिकली सेंट्रल एशियन ट्राइब्स के एक ग्रुप को कहते हैं जो खाइबर पास के थ्रू इंडिया में एंटर करते हैं। फोर्थ और सिक्स्थ सेंचुरी सीई के बीच यानी कि गुप्ता एम्पायर के समय हुनाज के इन्वेजन इंडिया पर हुए थे। लेकिन स्कंदगुप्त के सक्सेसर्स न सिर्फ nalanda को रिस्टोर करते हैं बल्कि और भी बड़ी बिल्डिंग बनाकर इसे इंप्रूव कर देते हैं। nalanda पर दूसरा आक्रमण अर्ली सेवेंथ सेंचुरी में बंगाल के गौदास राजवंश के द्वारा किया गया था। इस आक्रमण के बाद बुद्धिस्ट किंग हर्षवर्धन nalanda को रीबिल्ड करते हैं। तीसरा और सबसे घातक आक्रमण था टर्किश इन्वेडर bakhtiyar khilji का। nalanda पर इसका आक्रमण 1193 एडी में हुआ था। आइए इसके पीछे की कहानी को डिटेल में समझते हैं। Why Bakhtiyar Khilji destroyed Nalanda. दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि bakhtiyar khilji एक बार बहुत बीमार पड़ गया था। बहुत से उपाय और हकीमों के इलाज के बाद भी सेहत में कुछ सुधार नहीं हो रहा था। ऐसे में किसी ने सलाह दी कि nalanda Mahavihara के प्रिंसिपल राहुल श्री भद्र इलाज कर सकते हैं, एक बार उनसे इलाज कराकर देखा जाए। bakhtiyar khilji को किसी गैर मुसलमान से इलाज कराना मंजूर नहीं था, इसलिए वो इस सलाह को पहले नजरअंदाज कर देता है। लेकिन जब सेहत और ज्यादा बिगड़ती जाती है तो उसे भी लगता है कि एक बार बुलाने में क्या हर्ज है। राहुल श्री भद्र bakhtiyar khilji के पास पहुंच जाते हैं और उसकी जांच करते हैं। khilji इनके सामने ये शर्त रख देता है कि वो इनकी दी हुई कोई भी दवा नहीं खाएगा। इस तरह से वो राहुल श्री भद्रा को चैलेंज करना चाहता था और हिंदूज को भी नीचा दिखाने की कोशिश कर रहा था। इसके बावजूद राहुल श्री भद्रा भरोसा दिलाते हैं कि khilji की सेहत में जल्दी ही सुधार हो जाएगा। वो khilji को कुरान देते हैं और कहते हैं कि इसके कुछ पन्ने रोज पढ़ा करो। khilji ऐसा ही करता है और देखते ही देखते उसकी सेहत सुधरने लगती है। दोस्तों, राहुल श्री भद्रा ने कुरान के पन्नों में दवा लगा दी थी जो पढ़ते समय khilji तक पहुंच जाती थी और इस तरह वो पूरी तरह सही हो जाता है। जब khilji को इस बात का पता चलता है तो उसे बहुत ज्यादा इनसिक्योरिटी और जेलसी फील होती है। उसे लगता है कि इन काफिरों के पास मुस्लिम हकीमों से ज्यादा ज्ञान कैसे है। बस इसी बात से नाराज khilji फैसला करता है कि वो इस ज्ञान के सोर्स को ही हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर देगा।
आइए जानते हैं कि इस ज्ञान का सोर्स आखिर था क्या। Destruction of Nalanda. दोस्तों, राहुल शीलभद्रा और nalanda में रहने वाले उनके जैसे हजारों बुद्धिस्ट मंक्स के ज्ञान का सोर्स था यहां की लाइब्रेरी। nalanda के पास उस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी लाइब्रेरी थी। इसका नाम धर्मगंज हुआ करता था और ये तीन बड़ी बहुमंजिला इमारतों से मिलकर बनती थी, जिनका नाम था रत्नासागरा, रत्नोदधि और रत्नरंजक। इसमें करीब नब्बे लाख किताबों का संग्रह था। khilji को जब इस बात का पता चलता है तो वो nalanda पर आक्रमण करने का फैसला करता है। हजारों की संख्या में यहां रह रहे बुद्धिस्ट मंक्स की बेरहमी से हत्या कर दी जाती है। बहुत से स्कॉलर्स को तो जिंदा ही जला दिया जाता है। khilji की सेना निहत्थे बौद्ध भिक्षुओं पर भूखे भेड़ियों की तरह टूट पड़ती है। चारों तरफ कत्लेआम मच जाता है। उसके बाद यहां की लाइब्रेरी में आग लगा दी जाती है। कंटेम्प्ररी हिस्टोरियन मिनहाज सिराज अपनी किताब तबाकत नसीरी में लिखते हैं कि किताबों को पूरी तरह जलने में तीन महीने लग जाते हैं। इससे आप समझ सकते हैं कि कितना विशाल संग्रह रहा होगा यहां किताबों का। इनमें से बहुत सारी मैन्यूस्क्रिप्ट्स यहां ओरिजिनल फॉर्म में थीं, जो कि दोबारा कभी रिकवर नहीं की जा सकी। कंक्लूजन। दोस्तों, khilji ने सिर्फ एक यूनिवर्सिटी को ही destroy नहीं किया, बल्कि एक पूरे ट्रेडिशन को तबाह कर दिया। यह आक्रमण इतना भयानक था कि रीबिल्ड करने के लिए nalanda में कुछ बचा ही नहीं था। रह जाते हैं तो सिर्फ कांधार में बनी इमारत के कुछ अवशेष, जो समय के साथ मिट्टी में दफन हो जाते हैं। nalanda को destroy करने के बाद khilji बिहार में ही दो और यूनिवर्सिटीज, विक्रमशिला और उदंतपुरी को भी destroy कर देता है। यह सिर्फ भारत का नुकसान नहीं था, बल्कि पूरे विश्व का नुकसान था। सिर्फ एक व्यक्ति की जलन और इनसिक्योरिटी की वजह से हजारों वर्षों का ज्ञान संग्रह जलकर राख हो जाता है। भारत जैसा कल्चर, जहां किताब के एक पन्ने को फाड़ना भी पाप माना जाता है, उसके इतिहास में होने वाली ये घटना सच में शर्मसार करती है। दोस्तों, nalanda के लॉस्ट ट्रेजर को तो हम फिर से जीवित नहीं कर सकते, लेकिन इंडियन गवर्नमेंट ने nalanda Mahavihara को फिर से एजुकेशन के हब के रूप में डेवलप करना जरूर शुरू किया है। इसका आइडिया पहली बार 2006 में former late president APJ Abdul Kalam ने प्रपोज किया था। फाइनली इंडियन पार्लियामेंट ने nalanda university एक्ट 2010 पास करके यहां फिर से यूनिवर्सिटी बनाने का डिसीजन लिया। जाने माने इकोनॉमिस्ट अमर्त्य सेन को यूनिवर्सिटी की गवर्निंग बॉडी का चेयरमैन भी बनाया गया।
2014 से nalanda university में एडमिशन्स भी शुरू किए जा चुके हैं। अपनी पुरानी ग्लोरी तक पहुंचने के लिए तो nalanda को अभी लंबा सफर तय करने की जरूरत है, लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि सरकार का यह प्रयास भारत को एजुकेशन के फील्ड में एक बार फिर से विश्व गुरु बनने में जरूर सार्थक सिद्ध होगा।